हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब channel LWD Job में। जितने भी राज्यों की वैकेंसी आती है शिक्षक भर्ती की, आप लोगों के लिए वीडियो बना दिया जाता है। नया विज्ञापन जारी किया गया है कस्तूरबा आवासीय विद्यालय से शैक्षिक और गैर शैक्षिक पदों पर वैकेंसी है। इसमें आप सभी जानते हैं कि बिना परीक्षा के जो है यहाँ पर शिक्षक बन सकते हैं। सरकारी स्कूल में शिक्षक बनने का ये एक अच्छा मौका है। अप्लाई आप करें, 2 दिसंबर लास्ट डेट रहने वाली है। फीस इसमें नहीं लगेगी। सैलरी जो है 24,200 पर मंथ, साथ में जो है आवास की सुविधा भी रहती है। इसमें केवल और केवल कैंडिडेट जो रहेंगे वो महिला ही रहेंगी जो आवेदन कर सकती हैं, पुरुष अभ्यर्थी इसमें आवेदन नहीं कर सकते हैं। वैकेंसी जारी की गई है कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी शाहजहांपुर से 14 नवंबर 2024 को विज्ञापन जारी किया गया ऑफिशियल वेबसाइट पर। 2 दिसंबर 2024 शाम 5 बजे तक ही जो है आप आवेदन कर सकते हैं साधारण डाक या कोरियर के द्वारा। वैकेंसी है पूर्णकालिक शिक्षिका सामाजिक विषय की, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, हिंदी की। ये जो है फुल टाइम टीचर्स की वैकेंसी है। हाफ टाइम में कला, क्राफ्ट, संगीत, कंप्यूटर टीचर, शारीरिक शिक्षा, उर्दू शिक्षिका, लेखाकार, मुख्य रसोइया, सहायक रसोइया, चपरासी, चौकीदार, ये सभी भी जो है महिला कैंडिडेट ही रहने वाली है। एट्थ पास कैंडिडेट जो है नॉन टीचिंग स्टाफ के लिए आवेदन कर सकते हैं। लेखाकार के लिए जो है कॉमर्स वाले कैंडिडेट जिनका ग्रेजुएशन कॉमर्स में है, एमएस ऑफिस पर कार्य करने का अनुभव है और डिप्लोमा है कंप्यूटर का, तो लेखाकार के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उर्दू शिक्षिका के लिए जो है बीए उर्दू विषय से एलटी, बीटी या बीएड वाले, और शारीरिक शिक्षा के लिए बीपीएड, सीपीएड और डीपीएड वाले, ठीक है। कंप्यूटर टीचर्स के लिए जो अंशकालिक शिक्षिका रहेंगी तो PGDCA, BCA, BSc computer science, स्नातक, डीओई, एसीसी या फिर ए लेवल, ओ लेवल का डिप्लोमा वाले। कला, क्राफ्ट, संगीत के लिए जो है आपका इसमें बीएड और एलटी प्रशिक्षण योग्यता आपकी होनी चाहिए। पूर्णकालिक शिक्षिका हिंदी, विज्ञान, गणित, अंग्रेजी के लिए या सामाजिक विषय के लिए ग्रेजुएशन के साथ में आपका बीएड होना चाहिए। उच्च प्राथमिक स्तर का टेट क्वालिफाई होना ज़रूरी है, पेपर 2। सामाजिक विषय के लिए आप देखें कि भूगोल, इतिहास और नागरिक शास्त्र, इसमें से कोई एक विषय आपने ग्रेजुएशन में ज़रूर पढ़ा होना चाहिए। बीएड और साथ में पेपर 2 आपका क्वालिफाई होना चाहिए। TET paper 2, UP TET हो सकता है, किसी भी राज्य का टेट हो सकता है या फिर ctet हो सकता है, ठीक है। कुल जो नंबर ऑफ वैकेंसी है तो इसमें जो है 53 कुल नंबर ऑफ वैकेंसीज है और इसमें अनारक्षित वर्ग जो है यूआर के 35 वैकेंसी है। केवल और केवल महिला अभ्यर्थी ही आवेदन करें।
पूर्णकालिक शिक्षिका की सैलरी 24,200 रहेगी, अंशकालिक शिक्षिका की 12,181, उर्दू शिक्षिका 16,408, लेखाकार 13,673, मुख्य रसोईया 8,577 और ऐसे ही जो है इनकी सैलरी रहने वाली है, ठीक है, 7,000 से अधिक। आवश्यक निर्देश जो है इसमें बस यही लिखा है कि पूर्णकालिक शिक्षिका के लिए जो है स्नातक प्लस बीएड और ctet या टेट पेपर टू क्वालिफाई होना ज़रूरी है। कंप्यूटर शिक्षिका के लिए प्रशिक्षित स्नातक होना ज़रूरी है और आपके पास जो है प्रशिक्षण उपाधि के अंतर्गत एनसीटीई से मान्य बीएड होना चाहिए या फिर एलटी, ये होना ज़रूरी है। इसके अलावा अगर किसी ने BCA, BSc computer science, PGDCA ये सब किया है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। वही क्वालिफिकेशन दोबारा से इन्होंने इसमें दे दी है। उम्र सीमा इसमें न्यूनतम न्यूनतम रहेगी 25 और अधिकतम 45 ईयर। उसके बाद देखें अप्लाई करने के लिए ये ऑफिशियल वेबसाइट है, लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया जाएगा, आप उस पर क्लिक करेंगे और आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट पर आप आ जाएंगे, ठीक है। अब देखें कैसे अप्लाई करना है। इच्छुक पात्र महिला अभ्यर्थी अपने आवेदन पत्र 2 दिसंबर तक पाँच बजे पाँच बजे तक कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी खिरनी बाग शाहजहाँपुर उत्तर प्रदेश, pin code 242001, केवल रजिस्टर्ड डाक या स्पीड पोस्ट ही आपको करनी होगी। जिनके पास पहले अगर आपने पढ़ाया है कस्तूरबा विद्यालय में तो अनुभव प्रमाण पत्र ज़रूर लगाएं, आपको इसका बेनिफिट ज़रूर मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर सिलेक्शन जो है एग्ज़ाम नहीं होगा, मेरिट के बेस पर सिलेक्शन होगा। तो अंक जितने अधिक बनेंगे आपके, चाहे वो शैक्षिक प्रमाण पत्र के आधार पर अंक हों, अनुभव प्रमाण पत्र के आधार, ये सभी जो हैं आपके जोड़े जाएंगे और उसके बाद जो है आप लोगों का मेरिट निकलेगा और सिलेक्शन होगा, ठीक है। आवेदन पत्र के लिफाफे पर आवेदित पद का नाम, विषय और आरक्षण वर्ग ज़रूर लिखें। ये आपको देख लेना है कि आपके, आप जिस कैटेगरी में हैं उसमें वैकेंसी है या नहीं है, ठीक है। एप्लीकेशन फॉर्म आपको इसके नीचे ही मिल जाएगा, जैसे कि वर्ग आपको यही मिल जाएगा देखने को। यहाँ पर देखें अनारक्षित वर्ग मैंने आपको बता दिया 35 वैकेंसी। अब जैसे अनुसूचित जाति है तो इसमें पूर्णकालिक शिक्षिका अंग्रेजी में कोई वैकेंसी नहीं है, ठीक है। ये आपको देख लेनी है कि इसमें जो है अन्य पिछड़ा वर्ग में वैकेंसी है। ऐसे सोशल साइंस में जो है यूआर में अनरिजर्व कैटेगरी में दो वैकेंसी है, जिसमें से एक वैकेंसी जो कि अनुसूचित जाति के कैंडिडेट्स के लिए है, ठीक है। तो ऐसे जो है ये ज़रूर देखना है आपको।
ये ऑफिशियल वेबसाइट है शाहजहाँपुर की। आप लोगों को कुछ नहीं करना है, जो वीडियो के नीचे आप लोगों को लिंक दिया जाएगा बस उस पर क्लिक करेंगे तो ये जो है आपके सामने आ जाएगा, ये पेज आ जाएगा। तो यहाँ पर सबसे ऊपर आपको देखना है, अगर आप आवेदन करेंगे कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय में शैक्षिक स्टाफ और लेखाकार व अन्य पदों हेतु संविदा के आधार पर आवेदन पत्र प्राप्त किए जाने हेतु विज्ञापन, ठीक है, इस व्यू पर क्लिक कर लेना और यहीं पर आप लोगों को आवेदन पत्र का प्रारूप भी मिल जाएगा। तो ये जो है संविदा के आधार पर होती है, यहाँ पर PERMANENT vacancy नहीं आती है, संविदा के आधार पर ही आती है। आपका एक साल पूरा हो जाता है, संतोषप्रद आपका काम रहता है, अच्छा काम आप करते हैं तो नेक्स्ट ईयर आपके पद को रिन्यू कर दिया जाता है, आप उसी पर बने रहते हैं। कई कैंडिडेट्स को तो है छः छः सात सात साल का जो है वो अनुभव कस्तूरबा विद्यालय का है, ठीक है। तो ऐसे आपके काम पर डिपेंड करेगा, आप जो है अच्छा काम करते हैं तो आप यहाँ पर बने रहते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, thank you.